हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आपके सभी डाउट्स को दूर करते हुए हम डिस्कस करेंगे पहली अपडेट। दोस्तों, B.Ed को लेवल वन से बाहर कर दिया है तो इससे Deled वालों को क्या-क्या फायदे होंगे उनके बारे में बात करेंगे। दूसरी अपडेट हम डिस्कस करेंगे कि अगर आपके पास फर्जी डिग्री है या कोई डिप्लोमा अगर आपके पास फर्जी है, कोई सर्टिफिकेट फर्जी है, उसको अगर आप किसी भर्ती में लगाते हैं और अगर आप पकड़े जाते हैं तो फिर आपको आजीवन सभी भर्तियों से बाहर कर दिया जाएगा, उसके बारे में भी Updates हैं। और अगली अपडेट हम दोस्तों डिस्कस करेंगे कि अब परीक्षा में अगर आप कोई सवाल खाली छोड़ करके आते हैं, ओ एम आर सीट में अगर आपका कोई भी ऑप्शन खाली रहता है, कोई भी क्वेश्चन, तो उसमें दोस्तों आपके नंबर काट लिए जाएंगे, उनके बारे में भी Updates हैं। तो सभी को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, वीडियो को पूरा देखिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। पहली अपडेट की बात करते हैं, तृतीय श्रेणी शिक्षक लेवल वन भर्ती के लिए B.Ed योग्यताधारी अब पात्र नहीं है। लेवल वन में पीआरटी जो कि पहली से पाँचवीं तक के लिए अध्यापक बनने की पात्रता रखते हैं वो सिर्फ बीएसटीसी Deled वाले ही हैं। ये दोस्तों ऑल इंडिया की यहाँ पर बात हो रही है, जिसमें आप देखिए केंद्र विद्यालय जो है केवीएस और डी ट्रिपल एस बी जो कि सेंटर में वैकेंसी है, दिल्ली जो पीआरटी की वैकेंसीज हैं और चंडीगढ़ पीआरटी, उनकी जो वैकेंसीज है पीआरटी में पहले B.Ed वालों को भी दोस्तों उसमें एलिजिबिलिटी मिलती थी। सीटेट अगर आपने B.Ed में है और आपने अगर सीटेट लेवल वन का कर रखा है तो फिर उसमें दोस्तों उनको भी एलिजिबिलिटी मिल जाती थी। बट अभी उनको सुप्रीम कोर्ट ने notice जारी करके बाहर कर दिया है। तो यहाँ पर Deled वालों के लिए फायदा ये होगा कि अब पीआरटी की सभी वैकेंसीज में सिर्फ Deled वाले ही एलिजिबिलिटी उनकी रहेगी, चाहे कोई भी स्टेट हो, सभी स्टेट में ऑल इंडिया यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए आपके लिए बेनिफिट कहाँ पर रहेगा, राजस्थान में ये पहले ही हटा दिया जा चुका है और अभी दोस्तों अदर स्टेट में भी ये notice जारी हो चुका है। तो यहाँ पर आपके लिए केवीएस की जो वैकेंसीज आएंगी, आपके लिए जो नवोदय विद्यालय वगैरह है उनमें वैकेंसीज आएगी, और भी दोस्तों जो D D triple S B वाली वैकेंसी है, चंडीगढ़ पीआरटी वगैरह वैकेंसीज है, बिहार वाली जो वैकेंसी है टीचर वाली, उसमें भी दोस्तों ये जो notice है वो जारी हो गया है। तो ये दोस्तों Deled वालों के लिए बढ़िया खबर है, क्योंकि अगर आपको राजस्थान में जॉब आपकी नहीं लग पा रही है तो आप अदर स्टेट के लिए सीटेट क्वालिफाई करके फिर अदर स्टेट में भी आपको अगर टीचर वैकेंसीज के लिए अप्लाई करना है तो वहाँ पर आपके लिए बेनिफिट रहेगा, क्योंकि पहले B.Ed वाले भी उसमें आ जाते थे तो सीटों का काफ़ी लफड़ा रहता था। तो अब सिर्फ पीआरटी की सीटों पर बीएसटीसी वाले ही एलिजिबल रहेंगे, Deled वाले ही एलिजिबल रहेंगे। उसके बाद में अगली अपडेट है कि फर्जी डिग्री या डिप्लोमा अगर आपके पास और भी कोई प्रमाण पत्र ऐसा है या फिर खेल सर्टिफिकेट अगर आपने फर्जी लगाया है तो सभी भर्तियों से आपको आजीवन बाहर कर दिया जाएगा। कर्मचारी चयन बोर्ड ने शुक्रवार को फर्जी डिग्री और प्रमाण पत्र जो हैं उनके नौकरी लगने का प्रयास करने वालों को आजीवन भर्तियों से अयोग्य किया जाएगा, उसके खिलाफ notice जारी कर दिया है। पेपर लीक के खिलाफ सख्त कानून बनने के बाद प्रदेश में फर्जी डिग्रियों और प्रमाण पत्रों का जो कारोबार है वो विकसित हो रहा था, तो उसको लेकर के कई भर्तियों में जांच और प्रमाण पत्रों में फर्जीवाड़ा सामने भी आया। उसको लेकर के भर्तियों में खेल प्रमाण पत्र, दिव्यांगता जो प्रमाण पत्र है, आपके डिग्री या डिप्लोमा कोई अन्य प्रमाण पत्र अगर जांच में फर्जी पाए जाते हैं तो ऐसे अभ्यर्थियों को बोर्ड की भविष्य में होने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं से अयोग्य कर दिया जाएगा। तो लाइफ टाइम आप कोई भी भर्ती परीक्षा वहां पर नहीं दे पाएंगे।
ये करना दोस्तों बहुत ज़रूरी था क्योंकि कई ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो फर्जी डिग्री डिप्लोमा बनवा लेते हैं अदर स्टेट से और फिर यहाँ पर दोस्तों राजस्थान में वो जल्दी जॉब लग जाते हैं। जो योग्य स्टूडेंट होते हैं, जो मेहनत कर रहे होते हैं, उनको फिर जॉब नहीं मिल पाती है। तो ये करना दोस्तों ज़रूरी था। और अगली अपडेट है आरएएस परीक्षा 2021 तीसरे चरण के अभ्यर्थियों के इंटरव्यू लेटर जारी हो गए हैं। राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा आरएएस परीक्षा 2021 के तीसरे चरण के अभ्यर्थियों के इंटरव्यू लेटर शुक्रवार को जारी कर दिए हैं। तीसरा चरण आपका जो है 21 अगस्त से शुरू होगा। अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट पर रोल नंबर व जन्म दिनांक अपलोड करके इंटरव्यू लेटर डाउनलोड कर सकेंगे। आयोग तीसरा चरण इक्कीस अगस्त से छह सितंबर तक आयोजित करेगा। तृतीय चरण में तीन सौ बावन अभ्यर्थियों के साक्षात्कार का आयोजन किया जाएगा। अगली अपडेट है कि आरपीएससी की परीक्षा में अगर आप कोई भी सवाल खाली छोड़ करके आएंगे तो अब आपके नंबर काटे जाएंगे। नेगेटिव मार्किंग के नियम भी बदलेंगे और अब चार की जगह पर पांच ऑप्शन आपको हर प्रश्न में देखने को मिलेंगे। इससे दोस्तों क्या होगा कि आपने देखिए कोई प्रश्न आपको नहीं आ रहा है, चार ऑप्शन में से आपको नहीं आ रहा है, तो आप पांचवा ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे कि मुझे ये प्रश्न नहीं आता है। इससे आपके नंबर नहीं कटेंगे पर आपको प्रश्न सारे अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। इससे बेनिफिट क्या रहेगा दोस्तों, कई भर्तियों में आपने देखा होगा कि फर्जीवाड़ा जो होता है एग्जाम के बाद में भी हो जाता है। कई जो ओएमआर सीट वाली भर्तियां हैं उनमें कैंडिडेट्स कुछ एक ओएमआर सीट को खाली छोड़ देंगे और फिर दोस्तों डिपार्टमेंट के कुछ लोगों को पैसे खिला करके बाद में अपनी ओएमआर सीट भरवा लेते हैं और फिर वो जॉब लग जाते हैं। तो ऐसे कैंडिडेट्स का दोस्तों सफाया होगा, फर्जीवाड़ा खत्म हो जाएगा। जहां पर दोस्तों जो सारी ओएमआर सीट अगर आपको भरनी पड़ेगी, सारे ऑप्शन आपको सिलेक्ट करने पड़ेंगे पहले ही, तभी दोस्तों आपकी ओएमआर सीट वहां पर जमा होगी। और उससे दोस्तों क्या होगा कि आपके ओएमआर सीट को किसी भी तरह से बाद में एग्जाम होने के बाद में सवाल जवाब किसी भी स्तर पर भरने की जो आशंका है वो पूरी तरह से खत्म हो जा सकेगी और नए नियम के बाद में अभ्यर्थी किसी भी सवाल को खाली नहीं छोड़ पाएंगे। ऐसे में ओएमआर सीट को बाद में किसी भी तरह के बदलाव या छोड़े गए सवालों के जवाब भरने की आशंका भी खत्म हो जाएगी। तो ये दोस्तों बढ़िया खबर है, हमने इस वीडियो में डिस्कस कर लिया है कुछ ज़रूरी जो Updates थी आपके लिए उन सभी को, और Deled वालों को क्या-क्या फ़ायदे होने वाले हैं उनको लेकर के भी हमने बात कर ली है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में आपके सारे डाउट दूर हो गए होंगे। फिर भी कोई डाउट रहता है, फिर भी कोई आपकी समस्या रहती है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो में कुछ नई Updates के साथ। Thank you for watching this video.